हालेलुया, स्वागत है आप सब का मेरी भविश्यवाणियों की पुस्तक में तो आईए हम आज की पवित्र वचन को पढ़ेंगे जो की परमेश्वर की दासी पास्टर सोनिया यूसुफ नरूला जी के द्वारा लिखा गया है आप संगर्शिक क्यों करते हैं? जैसा कि उर्पति की उस्तत अध्याय बर्तिस उसकी 27 और 28 आयत में लिखा है उसने याकूब से पूछा तेरा नाम क्या है? उसने कहा याकूब, उसने कहा तेरा नाम अब याकूब नहीं परन्तु इसरायल होगा क्योंकि तु परमेश्वर से और मनिश्यों से भी यूद करके प्रबर हुआ है मेरे प्रियों, आज बहुत सारे लोग कहते हैं कि जिन्दगी एक संगर्श है लेकिन ये सच नहीं है शुरू में मसी में आकर आप इसलिए संगर्श करते हैं क्योंकि आपको वचन का पता नहीं होता है और जैसे आपको परमेश्वर के वचन के बारे में पता चलता है तो वह संगर्श धीरे धीरे आपके जीवन से अपने आप ही खतम हो जाता है अगर हम बाइबल में याकूब के बारे में पड़ें तो लिखा है कि याकूब ने इसलिए संगर्च किया क्योंकि वै बाइबल से बाहर होकर चला उसने अपने भाई एसाव के साथ दोखा किया और धोखे से उसकी आशिश को ले लिया और फिर अपने घर से अपने मामा लाबान के पास जाकर 14 वर्ष तक उसकी दोनों बेटियों के लिए सेवा की और फिर 6 वर्ष तक भेड़ बक्रियों के लिए सेवा की और फिर जब एसाव 400 कुछों को लेकर उसको मारने आ रहा था तब भी वह सारी रात स्वर्ग दूच से लड़ता रहा कि परमेश्वर मैंने इसलिए संगर्च किया क्योंकि मेरा चरित्र सही नहीं था और फिर परमेश्वर ने उसका नाम इसरायल रखा जिसका मतलब है शुद मनवाला मेरे प्रियों आपका चरित्र आपके लिए सबसे बड़ी भवश्यवानी है याकूब ने स पिता इजहाग ने कोई संगर्च नहीं किया क्योंकि इजहाग रोज शाम को परमेश्वर के वचन पर मनन करने जाता था उसका ध्यान परमेश्वर के वचन पर था जब आप वचन को पढ़ते हैं उस पर मनन करते हैं तब आप गलत फैसले नहीं लेते फिर आप ने उसके लिए सबसे उत्तम इंतिजाम किया, मेरे प्रियों, आज लोगों को अपनी चंग्याई, छुटकारे और आशीश के लिए संघर्ष करना पड़ता है, क्यों? क्योंकि वह सही रिती के साथ परमेश्वर के वचन पर नहीं चलते, आशीश मिली तो परमेश्वर का जीवन में संघर्ष कर रहे हैं, याद रखें, अगर मसी में आपका चाल चलन, आपका चरित्र सही है, तो आप कभी संघर्ष नहीं करेंगे, जैसे इजहाट ने कोई भी संघर्ष नहीं किया, इसलिए मेरे प्रियों, अगर आप चाहते हैं कि आप अपनी चंग्याई, जैसी गवाहियां पैदा करेगा, जो आपने कभी सोची भी नहीं होगी, आमी, आईए परमेश्वर की दासी के द्वारा लिखेगे इस अंगीकार को, आप मेरे साथ एक मनुकर करें, सरश शक्तिमान परमेश्वर, मैं इस वचन के लिए आपका धन्यवाद करता हूँ, पि आप सब को आज के वचन के उपर मनन करने के द्वारा आज शिशित करें, आमीन